हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं और फ्रैंक्ली का हूँ तो कोई आपके साथ एक साइकोलोजिकल गेम खेल रहा है आपको सही रास्ते से भटकाने और वो इस गेमें काफी आगे हैं इस नो डावड इस वक्तों आगे हैं पर हम ऐसा क्या करें जिससे इस साजिस की तह तक पहुंच सकें अमरेता हमें किसी भी स पूरत में सच तक पहुंचना हैं साजिस की बू केस के शुरुआत में ही आ गई थी जब लाश पोस्टमार्टम टेबल पर पहुंची पोस्टमार्टम डॉक्टर अश्विन गुपता मुझसे आखे मिला कर बात नहीं कर रहे थी उनके हाव भाव से पता चल रहा था कि वो किसी दवाब में कोई कार थी या बड़ी गाड़ी भी हो सकती है इसने विक्टिम की बाइक को पीछे से उड़ा दिया बाइक स्किट कर गई और गिरने से ये चोटे लग गई ये सर पे काफी चोट आई है डोक्टर आरी शोर कोई गरबर नहीं है कोई फॉल प्ले नहीं न नहीं मेरा मतलब है कोई गरबर नहीं है एक हिट अन रन का ही केस है काफी मात्रा में अलकॉहल के ट्रेसिस पाए गए गए खून में विक्टिम में काफी शराब पी लिए होगी और बाइक चला दी होगी डोक्टर आप एक डिटेल्ड एग्जमिनेशन नहीं करना चाहेंग शायद सेकेंड पॉस्पाटम की जरूरत हो मुझे नहीं लगता इसकी जरूरत है मुझे लगता है जरूरत है डोक्टर यह जो गले पर मार्क्स है यह शायद मौत की असली वज़े है और एक्सिडेन्ट आँखों में धूल जोकने की एक कोशिस हो पेडित का नाम विकास चौधरी है जगनपुर और पेथोड़ा नगर के बीच केले के खेतों में हमें इसकी लाश मिली खेत के मालिक महिंदर नागर ने लाश को इस्पाट किया और हमें खबर दी कास बेडित के बेड़ो आपको का हो है जिसक बेडित की मत पेडित की खेतों में आपको क्या हुआ विकास अटो सर्षर मैं अपने खेतों का मुईना कर रहा हूं इनको देखा पहले दो मुझे लगा कि कोई पीप आकर पड़ा है लेकिन मैंने पास जा कर देखा तो पता चला यह तो विकास चोधरी है मैंने तुरन इनकरशना को फोन लगा है और सर मैं तुरन भगगा गया विकास जी के कर दो और सहीता जी को खबर कर देखा सर यह विकास चोधरी है जगनपूर का काफी बड़ा आत्मेव सिमन का कारो बाड़ता काफी अच्छा चलता है मुझे लगता है एक मर्डर के ऐसे दोगे है आसर विकास के गले पे गलाग होटने के निशान है साब दिखाए दे रहे है पर पोस्वार्टम दोक्टर वो जंदा है है ना नहीं सरीता जी आपके पती नहीं रहे साइटा जी कल रात क्या हुआ था दिकास जी कहां गय थे वो टीवी देख रहे थे और मैं खाना लगा रही थी इसमें चो कुछ भी मिलेगा रहा खुछ भी लेकर आज़ा आ यह लो आप मेरे दबे से कुछ खालो अर्चुण को बतारा मत कि मैं यहां बैट कर खाना का रहे थे प्लीज फोभ बहुत किसा हो जाए तुम यह पैसे रखो बात में आके तुम्हें और भी पैसे दूने कास प्लीज को कुछ बतारा प्लीज मैं आरहा हूं थोड़ी जेर में तुमनों खाना खा लेना अब पीने मत बैठ जाना सरीचा तुमसे किनी बार बोला है बाहर निकलते से में टोका मत करो मुड़ खराब जाता है पर माजी और मैंने खाना खाया बैने साड़े दस तक उनका इंतजार किया और फिर उने फोन लगाया 11 बजे फिर से फोन लगाया फिर फोन ने उठाया और साड़े ग्यारा उनका फोन बंद हो गया स्विच अफ जी पिर मैंने ग्यानी भाया और उनके बेटे कुंदन को भी फोन लगाया घंटी जाते रही पर किसी ने मेरा फोन ने उठाया मुझे लगा जादा पीली होगी शायद इसलिए उनके घर रुख गए होंगे इसलिए जब आज सुबे दर्वाजे की घंटी बजी तो मुझे लगा विकास ही होंगे सरीदा जी क्या हुआ क्रिश्ना वो महिंदर जी का फोन आया था कह रहे थे उनके खेत में विकास जी पढ़े ले है वो ठीक तो है ना पता निए सरीदा जी महिंदर जी अब को कहे कि उनकी लास पढ़ी ही है लगता है उनका अक्सिदेंट हुआ है ये ज्यानी कौन है ग्यानी चौदरी विकास के चचेरे बड़े भाई लगते हैं यहीं जगनपुर में रहते हैं जी कहां बेट कर पिरे थे ग्यानी जी और पिने के बाद आप और आपका बेटा कुंदन तो वापस घर लोटे लेकिन विकास चौदरी घर ने लोटा है सरिता ने भांग भांग चड़ा रखी है क्या कल रात पापा और मैं पूरा टाइम घर पे ही थे वैसे इसके अलावा हमें किसी और जवाब की उमीद थी भी नहीं आपकी उमीदों से हमारा कोई लेना देना नहीं है मैंना हम कल रात विकास के घर पर गई ही नहीं तो जो ज जारा क्या है मेरा नाम नहीं आना चीए सर प्लीज मैं आपको सब सच बताने के लिए तैयार हूं डॉक्टर प्रितम अगर आप किसी तरह से इन्वाल्व नहीं है तो आपका नाम नहीं आएगा मुझे बस पूरा सच टाइए स्पेक्टर राजपूत मुझे ऐसा लगता है किसी दवाब में आकर मडर को एक्सिडेंट करार दे रहे हैं सर मुझे तो ऐसा ही लग रहा है कौन दवाब डाल रहे हैं वो नहीं पता मुझे सर यहाने के लिए धमके वाला फून दरसल हमीने किया था अब ऐसा कैसे कर सकते हैं आप ऐसा कैसे कर सकते हैं एक मडर को एक्सिडेंट कैसे कह सकते हैं जरूर ऐसा कहने के लिए किसी ना आपको मशूर किया है थमकाया है अगर उन लोगों ने मुझे धमकाया है तो भी आपकी यह हरकत जाइस है उन लोगों ने मतब किन लोगों ने डॉक्टर क्यों आपके पस उनका फोन नहीं आया, मुझे केस दबाने के लिए कोई कॉल नहीं है, आपको किसने कॉल किया था, डॉक्टर? मैं सालों से आपको जानता हूँ, डॉक्टर, आप ऐसे आदमी नहीं हैं, जो किसी दबाब में आकर अपने प्रोफेशन के साथ, कानून के साथ खिलवार करेंगे, वो लोग मुझे मार ढाले गए, और हम तमाशा दिखते रहेंगे, वो कौन लोग डॉक्टर? बहुत पावर पास चौधरी के साथ क्या हुआ है, मजए एक फोन आया था, डॉक्टर गुपता, अचानक से पसी नहीं चूटेगा, चलने ही पाओगे, मुए धेर हो जाओगे, क्या पकॉस कर रहे हो, चुप चुप सुनो, तुम्हें दिल का दोरा पड़ेगा, कोई गडबड नहीं, न पोर्ट में एक्सिडेंट लिख देना हूँ, अंदे का नाम विकास चौधरी होगा, और तुम्हें क्यों लगता है, मैसा करूँगा, एसा नहीं करोगे तूस एंबुलेंस में कल तुम होगे, वो पोल रहे तू, मेसंजर हूँ, संदेशा समझो, डॉक्टर साब, नहीं त नहीं रहा था, बड़े प्यार से मुझे थमका रहा था, इसके पीछे कोई बहुत बड़ा पॉलिटिकल एंगल है, ये लोग बहुत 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 पॉरफुल है, जो लोग विकास चौधरी को मार सकते हैं, उनके सामने आप और मैं तो चीज ही किया है, पूरी प् लेकिन उस धमकी के बाद उन लोगों ने कोई आक्शन नहीं लिया, पतलब आपने डॉक्टर गुपता को प्रटेक्शन तो दिया, पर उसके पहले या बाद में उन लोगों ने कुछ किया नहीं वैसे, बाद बस उस एक कॉल तक ही सीमत रही, राइट, क्योंकि उसी कॉलर से एक और ऐसा ही कॉल आने वाला था, यही है वो गेम जो विकास चौदरी की लाश मिलने के साथ ही शुरू हो गया, मुझे लगता है कि आपको हर कतम पर गुम्रा करने का प्लान बना गया था, पहले से, मेरा चचेरा भाई विकास बड़ा आदमी था, पर मैं भी कोई एमे नहीं हो इंस्पेक्टर, साजीजा जाची हम पर दुश्मनी निकाल रही है, और आप उनके बिशाय हुए जाल में पहसराय है, मुझे मेरे वकील से बात कर रहे हैं, और मुझे आजया कनोजिया और सागरभट से बात कर रहे हैं, हमें कैसे पता हो को वो तुनों का हैं, सागरभट के गायब होने के बारे हैं, विकास चौधरी की लाश हॉस्पिटल पहुचने के पहले जो डॉक्टर गुपता को धंकी वाला कॉल आया था, उसके अलावा उस सुभे एक और बात हुई थी, जमानत पर बाहर दो हिस्टी शिटर्स, जगनपुर से गायब हो थी, एक था अजय कनोजया और दूसरा था सागरभट, इसके पहले कि हमें शक भी होता कि ये एक एक एक्सिडेंट नहीं मडर केस है, ये दोनों हिस्टी शिटर्स हवा हो गए थे. सपोर्ड कर रहे थे सरपंच मनिशा प्रजापती को, जो कि विकास चौधरी की पत्नी सरीता चौधरी के अपोजिट में खडी थी चुनाओ में. सरीता जी सवाली अपने हमकों, हम समीन आस्मान एक कर देंगे, आपके पती के दोनने के लिए, हम यह सो निस्जित करेंगे, कि पोलिस उस चक्स को बेनकाब करते हैं, जिसने सकतल को एक्सिडेंट का जामा पहनाने की कोशिश की है. उसरा जब आप खाना लगा रही थी, विकास जी टीवी देख रहे थे, तो आपने ग्यानी चोदरी की आवाज से लिए? आप बार बार ही सवाल क्यों पूछ रहे हैं? आवाज एक जैसी हो सकती है, आवाजे पहचानने इतना असान नहीं होता, गलती हो सकती है. मैंने कोई गलती नहीं की है, आवाज सुनकर ही मैं खिड़की पर गई थी. मैंने खुद देखा था कि ग्यानी जी और कुंदनमा बाइक पर थे. वो दोनों तो साफ मना कर रहे हैं कि वो आपके घर आई ही नहीं थे. वो आप लोगों को सच क्यों बताई भी? क्या उन्होंने आपको बताया कि विकास जी और ग्यानी जी की जमीन को लेकर कितनी बड़ी अन्वन थी? जी बताया. मेरे पापा और विकास के पापा, इन दोनों ने मिलकर एक जमीन खरीद गी थी. अब मेरे पापा विकास के पापा जितने कामयाब नहीं थे बिजनस में. वैसे में विकास साचू क्या करते हैं? जमीन का मेजर इस्सा खुद अड़ब लेते हैं. और हमारे हक्की जमीन हमें नहीं देते. कोई वस्यत बगरा नहीं बनी थे? नहीं. क्योंकि मेरे पापा और उसके पापा के पीछ कोई अन्वन नहीं थी. लेकिन विकास तो लालच में अंधा हो गया था. उसके बड़े बड़े लोगों के साथ connections थे. तो उसने सूचा वो कुछ भी कर सकता है? सर हमें जो पैसे मिले हमने उन पैसों से पित्वर नगर में एक जमीन खरीदी. अब उसी जमीन के बगल में एक और छोटा प्लॉट था. हम वो भी खरीदना चाहते थे. उसका मालक था बशीर खान. हमारी बशीर खान से बात भी चालूती हो जमीन को खरीदने के लिए. अब ऐसे में विकास क्या करता है? बशीर खान को थोड़े ज्यादा पैसे देकर वो जमीन हासिल कर लेता है. क्यों? ताकि वो जमीन हमें न मिले. चोटा भाई इतना चोटा निकला. अब आप ही बोलो. ऐसे में के मैं और कुंदन उसके घर जाएंगे? उसे आवाज लगाएंगे? क्याओ भई पीने बैठते हैं? यह से हमारे बीच सब कुछ सही है? और वो बिना कुछ पूछे अपना खाना माना सब छोड़कर बस चपल पहन कर हमारे साथ आ जाता है बाइक पर. उसरा सरीजा चोधरी ने आप दुनों के फोन पर फोन किया था यह जानने के लिए कि उसका पती विकास कहा है? मान किया था लेकिन तब तक हम सो गया थे. सुपर उटकर जब मिस्स कॉल्स देखे तब तक हमें पता चल गया था कि विकास के साथ क्या हुआ है. और हम जानते थे कि इस मामले में सरीटा हमें ही भसाए गया. मनिशा प्रजापति, मौजूदा सरपर्ज. जो विकास की पत्नी सरीटा के खिलाफ चुनाब जीती थी, आपके सपोर्ट से. तुम क्या करते? सरीटा को सपोर्ट करते? जो हाथ हमारे पैर काटने पर तुले हो, उन्हींसे हाथ मिला लेते हैं. मनिशा प्रजापति! सरीटा चौधरी! ज्यानी चौधरी का विपक्ष के उम्मिद्वार को समर्थन करना जाहिर सी बात थी पर इस चुनाव का जो नतीजा था वो अपेक्षित नतीजे से बिलकुल हटकर था जर्टा जोधरी मनीशा प्रजापती मनीशा प्रजापती जर्टा जोधरी मनीशा प्रजापती जर्टा जोधरी मनीशा प्रजापती जर्टा जोधरी मनीशा प्रजापती जर्टा जोधरी जर्टा जोधरी जर्टा जोधरी जर्टा जोधरी मैं सिर्फ एक साधारण सी ग्रहणी हूँ मैंने चुनाव इसलिए लड़ा क्योंकि मेरे पती चाहते थे कि मैं लड़ू पर मैंने कभी नहीं सोचाता कि इस चुनाव की कारण मुझे मेरे पती को खोड़ा पड़ेगा अभी हम यह तो नहीं कह सकते कि आपके बती विकाश जी का गतल चुनाव की वज़े से हुआ और हम कोई है जो इस मंदर को एक्सिडेंट का रूप देना चाहरा मेरे मेरे पती हमेशा कहते थे कि ग्यानी बिया उनके साथ कुछ बहुत बुरा करेंगे बदला लेंगे उनसे और ऐसे लेंगे यह मैरे कभी नहीं सोचा था मिझे तो लगा था कि चुनाव में हराने के बाद उनका बदला पूरा हो गया है निर्दली उम्मीदवार मनीशा परजापती को इस चुनाव में विज़ई घोशित किया जाता है बदला गया है अब देपेका कैसे हुआ यह और चेरा वोट से हारी है सरीटा मसाग चल रहा है क्या मेरी भी कुछ समझ में लियारा कि इस अब हुआ कैसे हमने दुबारर से काउंटिंग कर वाई नतीज़ा वही निकला है अरे लेकिन ये हुआ कैसे अभी तक तो हम ही जीते आ रहे थे ना हाँ लेकिन इस बार धोका आपके घर के अंदर से हुआ है आपकी ज्यानी भाईया ने कोई चाल चली है पैसे फेके खरीदा है वोटर्स को पाठक जी ये ठीक नहीं हुआ है बहुत गलत हुआ है अपनों नहीं पीप में खंजर भोका है फकास क्रॉस वोटी हुए सर्जिता जी को कम से कम 2000 वोट तो मिलने ही मिलने थे पाठक जी नल खोल के डोनेशन दिया है मैंने पाठक जी ये सीट मेरी और सिर्फ मेरी थी और सारी अब इस दखक कैसे भी ने पटल एकास मेरे दिल में कैसी आग उपल रही है पाठक के किसी सदसी नहीं ये ये का थारी की उसे सजा तो दीनी ही पड़े थे पर इसीट हम वापस लेंगे कोई भी कीमत हों कास आई ये खाना लग गया है तुम इखा लो मेरे हलक से रोटी नहीं उतरेगी हार हर्जम नहीं हुई अभी तक और ना होगी अब इसको इतना दिल पर लगा कर क्यों बैठें क्योंकि नाक कटी है हमारी इस दब उसलिए और किसने उचा लिए कुद मेरे खून ने ग्यानी भाईया ऐसा गंदा गेम खेलें हैं हमारे साथ देखती जाना ऐसे वो उस मनीशा प्रजापती को कर्षपुटली के तरह न चाहते हैं तो असली निशाना तुम मैं हूँ तिलमिला तेखना चाहते हैं तभना कैसा गंदा वार करेंगे मुझ पर और जयानी जी ने वार कर दिया और क्यों वो तो चुनाब जीत कहते हैं तो खुश रहते पर बाती को जान से मारने की ज़रूर घए इसलिए सब लोग कहते रहे कि एक्सिडेंट है एक्सिडेंट है पर आप जानते हैं कि एक्सिडेंट नहीं था हम जानते हैं मडर हुआ है विकास जी का लेकिन सरीता जी कोई ठोस कारण तो होना चाहिए जो इतनी दुश्मनी और इतनी रंजिश के बावजी उदापके पते विकास जी ग्यानी और कुंदन के साथ गए उनके साथ बैठके शराब भी पी और फिर उन दोनों ने आपके पते विकास जी को मार डाला मैं हमेशा चाहती थी कि विकास जी ग्यानी जी की दुश्मनी पर मिट्टी डाले मुझे उनका ये पॉलिटीचर लोगों से मेल जोलना में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था मैं ये चुनाब कभी लड़ना ही नहीं चाहती थी इलाके के सारे शराब के ठेके देशी अंग्री जी सब जग अपने बंदे में लें कहीं से भी ये ख़वर नहीं कि ग्यानी विकास और कुंदन शराब पीने बैठे थे और नहीं ये ख़वर है कि तिनों ने शराब खर दी है शराब तो पहले भी खरीदी जा सकती है ना, साथ मिले के गए होंगे बाइक पे विकास, विकास साथ जोलाई की रात को ग्यानी और कुंदन चोधरी, दोनों की सेल फोन लोकेशन जगनपूर थी और विकास का फोन पी जगनपूर में सुझट ओफ वा था सब पहले से बारी की से प्लानिंग कर रखे होगी दोनों बाप बेटे ने क्राइम सीन पर हमसे कहीं कुछ छूट तो नहीं गया है वोटल, ग्लासेज बगारा नहीं सर, हमने दो बारी की से इस करने के चाहें तो एक बारी और कर सकते हैं जमानत की अरजी डाल दी उन्हें कल तक आपको कोट में पेश करना ही पड़ेगा क्या उन्हें कुछ मिला है हमारे खिलाफ जहां तक मुझे पता है नहीं उन्हें कुछ मिलना भी नहीं चाहिए आप एक सेकंड के लिए भी यह नहीं बूलेंगे निशिकान जी यह सारा गेम अमें फसाने के लिए खिला जा रहा है मैं हर मुम्किन कोशिश करूँगा कुंदन लेकिन मैं एक बास जरू करना चाहूँगा कि आप लोग ने जो कुछ भी किया है वो नहीं करना चाहिए था खैर अब हम उमिद करते हैं कि उन्हें भी इस बात का कभी भी पता न चले सवाल ही बैदा नहीं होता सुबोत का एक कतरा भी नहीं मिले का मुले पर कहीं पर भी कोई बोतल या ग्लास नहीं मिले और दो हिस्टे शिटर अजे करनोजिया और सागर पड़ उसी सुबह गाया हो शायद ग्यानी नहीं उनको बोला हो गो सारे सबू समेट के गायब हो जो जैसे नंदनी ने बाद उठाई इन दोनों ने सुबह तक इंतिजार क्यों किया भागने के लिए यह बाद तो मुझे भी खटके सर उपर से सर पर जो गाओ किया गया एक्सिरेंट का लुक देने के लिए अब यह बाद है सर तुमारे इंस्पेक्टर राजपूत को बोलिये क्राइम सीन पर कुछ नहीं मिलेगा क्योंकि वहां कुछ हुआ ही नहीं तुम वही हो ना जिसने डॉक्टर गुपता को दहम की दी थी क्या फाइदा मेडम ना उसने मेरी सुनी ना आप लोगों ने एक्सिदेंट का केस समझ कर खतम कर देते हैं खैर आप सुनो बहुत जरूरी खबर देने जा रहा हूं क्या खबर दे हैं सर एक औरत का नाम और एक होटल का नाम क्यानी चोधरी और उसके बेटे कुंदन चोधरी का विकास चोधरी के मर्डर से कोई लेने देना नहीं है छोड़ दो उनको ना चोड़ू तो उकसान होगा आपका धंकी दे रहे हो क्या कर लोगे इतना जल्दी कुछ नहीं करने वाला मैं यह जरूर कहूंगा कि जिसने मर्डर किया है वो आप से कोई सो दूर है किसने क्या है मर्डर विकास चोधरी के फोन रिकोर्ड से कुछ नहीं मिला आपको बहुत कुछ मिलेगा विकास चोधरी का मॉर्डर किसने करवाया ग्यानी और कुंदन नहीं फिर किसने खुद विकास चोधरी की बेवी सरीता चोधरी ने अब कातिल का मेसेंजर हमारी मदद कर रहे है लेकिन क्यों कल ग्यानी और उसके बेटे कुंदन की कूट में पेशी ह उन्होंने बेल की अप्लिकेशन डाली है शायद इसलिए कि हम अपोज न करें अब तो सवाल ही पैदा नहीं होता आपोजना का में सर ये पायल बाजपई का पता लगाना तो बनता है जूटी लीडी से ही देखते हैं जाती कहा तक है पायल बाजपई ये कौन है खबर मिली है कि आपके पती है किसी पायल बाजपई नाम की लड़की के साथ तालुकात थे कैसे तालुकात वो भी पता करना बागी है अफैर था हमने कहा वो भी पता करना बागी है मैंने सवाल आपसे इसलिक है कि शायद आपको इस बारे में कुछ पता हो और आपने हमें ना बताया हो मैं सिर्फ इतना जानती है कि विकास जी मेरे पती था और उनका खून हो रहा है पर आप मुझे बताईए ये ओरत पायल या जो भी है क्या इसकी वज़े से ग्यानी भेया ने इने मरवाया जो तो लगता था कि जगरा सिर्फ जमीन को लेखर था पायल बाच भी हमारी तरफ भेंकी गई एक गुगली थी पर ये गुगली क्यों भेंकी गई थी ये हमें उस वक्त पता नहीं था पर बहुत जल्द ये मालूम हुआ कि ये नया एंगल हमारे हाथों में कुछ ऐसा ले आएगा जो इस केस को सर के बल उलड़ देने वाला था जी मैडम मैं मैंनेजर निस होटल का प्रकाश कुमार अब ये तो बोलना मैं कि तुम इसे जानते नहीं है जी मैडम ये तो विकास जी है विकास चोधरी सुना इनके बारे में विकास चोधरी यह आते थे जी पाइल बाजपी किसा अब मैडम हम अपने कस्टमर्स की प्राइवेट बाते किसी को नहीं बता सकते है तो यह प्राइवेट श्राइवेट बाते तो अलग ही रखो और सवाल का जवाब दो यह लिजी मिले, यह रहे नवीन सौलंकी और पूजा बैनर जी, इन दो फर्जी नामों से रूम बूक होते थे जी मेडम, विकास जी सब कुछ सीक्रेट रखना चाहते थे तबके CCTV फोटेज तो होंगे ही? सारे फोटेज एरेज कर दिये जाते विकास जी के strict instructions थे वो नहीं चाहते थे किसी और को इस बारे में पता चले लेकिन प्रकाश हमें इस पायल बाजपे के बारे में पता लगाना है मैडम मैं इस औरत के बारे में तो नहीं जानता है लेकिन हाँ एक बात जानता हूँ एक आदमी था अब मुझे पुरा डाउप था जो विकास ची और उस औरत जो उनके साथ आती थी उनका पीछा कर रहा था कौन था या आदमी? विकास चौधरी की जिंदगी में एक दूसरी औरत थी पायल बाच में और इन दोनों का कोई पीछा कर रहा था जाहिर सी बात है ये पीछा एक खास मकसद से किया जा रहा था एक दो बार इस पीछा करने वारे ने हमारे होटल में चेक-इन भी किया मैंने मार करके रखा है ये देखे उसके डीटेल भी हमारे पास ये उसके आईडी प्रूप की फोटोपी हमारे पास रकाश आपको कैसे पता चला कि ये सूरज डाल मिया पायल और विकास जी का पीछा कर रहा था मुझे नहीं मालूम इसूरज का नाम पायल है या नहीं रही बात सूरज डाल मैंगी ये तभी आता जब विकास ची और वो और होटल में चेक-इन होते है सूरज चेक-इन करता पर होटल से बाहर नहीं जाता विकाहजी और उनकी लेडी गैस्ट जब भी आने वाले होते उसके एक दिन पहले ही ये आदमी धमक जाता मानो उसे मालूम होता उनके प्लान के बारे में मुझे लगा कि ये सूरज डाल्मिया विकाहजी और लेडी गैस्ट की चुपके से फोटोग्राफ्स लेता था तेजून दो हजार सोला को सूरज डाल्मिया ने आखरी बार चेकिन किया जी मैडम एक साल हो गया और मैंने विकाहजी को आगाभी किया था कि उनका पीछा हो रहा है अगली बार जब ये आदमी दिखे ना मुझे तुरंट फोन करना प्रकाष ठीक है जी विकाहजी मैं इसे रेड हैंड पकाड़ना चाहता हूँ बढ़ गया और ये आदमी सूरज डाल मिया उसके बाद कभी चेक-इन हुआ ही नियुक्त जानती तो भीजती ना इंस्पेक्टर मुझे तो पता ही नहीं था कि उनका अफैर चल रहा है तो फिर किसने भेजा होगा ग्यानी चौधरी या कुंदन चौधरी तो हो नहीं सकते क्योंकि उन दोनों का इस औरत से क्या लिना देना होता उनका मसला तो जमीन को लेकर था ना ये मेरे पती का जो अफैर चल रहा था वो वो लंबे अर्से से था क्या और कौन है ये लड़की ये हम पता लगा रहे हैं देखे सरीता जी जिस आदमी ने पोस्टमाटम डॉक्टर को फोन करके ये धमकाया था कि स्मडर केस को एक्सिडेंट केस बता दो शैद उसी आदमी ने इस औरत पाहल बाचपई के बारे में हमें बता है बाबा जूट नहीं है क्योंकि हमने चेक क्या आउटल हम जानना चाहते हैं सरीता जी कि आखरकार माजरा क्या है मैं भी यही जानना चाहती हूँ आखिर है कौन ये लड़की पाहल बाचपई नाम की आउरत है शादी शुदा है पती दुबई में और पीछे से इसका विकास ओदी के साथ अफेर मालिक आउरत तक तो पहुँच गए है लेकिन इसका इस विकास के साथ अफेर था या नहीं ये जानने के लिए और अंदर गुशना होगा मेरे माबाब तीन साल पहले गुजर गए थे विकास के अलावा मेरे इस दुनिया में कोई नहीं था अब वो भी नहीं रहे आप भी बताइए उन्हें मरवा के मुझे क्या हासल होता और एक बात मुझे शुदा बारे में कुछ नहीं पता था और अगर पता भी होता तो उन्हें मरवाना तो दो मैं उनसे पूछने की हिम्मत भी निच्टा पाती अगर वो कहते कि अफैर है तो बस तक्दीर समझ के कुबूल कर लेती पर मुझे लगता है कि ये अफैर और ये सारी बात मन गरंत है कोई कहानियां बना रहा है अब आप ग्यानी चौदरी का नाम लेंगे पर ज़रा सोचिए सरीता जी जमीन के मसले के लिए ग्यानी चौदरी ये मन गरंत कहानी क्यों बनाएगा मुझे नहीं पता अब तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं अपने पती को जानती ही नहीं थी पायल बाजपी अब वो कड़ी बन गई थी इस केस की जो मर्डर के एक नए मकसद पर रोश्नी डानने वाली थी हम एक और पेजिदा साजिश के जाल में कदम रखने चा रहे थी पायल बाजपी जी विकास चौधरी की शोकसभा में नहीं आई है अना ये होटल के नाइन की पूजा बैनर जी आई कहीं और चलकर बात कर सकते हैं मुझे अग बाहर पढ़कर पता चला बहुत धक्का लगा मुझे कैसे जाती मैं शोकसभा में मुझे जाता चला तोह हमजे जान से भंगे जांगे विकास चौधरी अलरेडी मारा गया यह ऑपAPPा और उसका हमारे रिष्टे से क्या लेना देना से तो फिर किस से ले लेना देना थ हरा कोई भी नहीं जानता था आमारे至स्टे के बारे में इसके अलावा कोई नहीं जाबता था कौन है ये? मुझे नहीं पता कि ये कौन है लेकिन विकास ने भी मुझे जरूर पूछा था ये मेरे हस्बें ने? हाँ, कहीं उसे हमारे बारे में कुछ पता तो नहीं चल गा ना? और रसी ने किसे को भीजा होगा हमारा पीछा करने? ऐसा हुए ही नहीं सकता मेरे हस्बें को हमारे में कुछ मालूम ही नहीं है तो आखरी आदमी है कौन? मुझे नहीं पता विकास और अगर ये आदमी हमारी फोटो ले रहे है ना तो मेरे लिए बहुत बड़ा खत्रा हो सकता है तुम्हारे लिए बड़ा खत्रा हो सकता है तुम्हें जरा भी अंदाजा है मेरे लिए किना बड़ा खत्रा हो सकता है तो शादी नहीं, बिजनेस, पॉलिटिक्स हर जेगा बदनामी होगी मैं पता लगा के रहूंगा कि आखिर या अदमी है कौन तुम्हारी जासुसी कर रहा है या मेरी मुझे कभी पता ही नहीं चल पाया कि ये सूरज दाल्मिया था कौन और ये क्यों हमारा पीछा कर रहा था अफेयर कब शुरुआ था आपका दो साल पहले मैं घर का रेनोवेशन करवा रही थी मेरे हस्बेन ने दुबाई से मुझे पैसे भेज़े थे फिर इसी सिलसले में मैं विकास के डेपॉर्ट गई थी कुछ डिजाइन वगेर पर बात हुई और तब ही से हिसाब शुरू तो फिकर नहीं होती थी कि विकास चौधरी की पतनी सरीता चौधरी को पता चलेगा तो क्या हो सकता है विकास कोई कोई फिकर नहीं थी कहता था कि उसकी वाइफ को कभी कुछ मालूमी नहीं चलेगा तो विकास चौधरी ने इस सूरज डाल्मिया के बारे में क्या किया वि उने पायल की कड़ी पूछताज की ये पता लगाने कि विकास के मडर में कहीं उसी का हाथ तो नहीं था पर यही उभर कर आया कि पायल दरसल अकेले पन का शिकार थी और उसके अफेर का यही मुख्यकारार था और जैसे किसी खेल में अगला पडाब होता है साजिष का अगला पडाब भी आया हमें फिर एक फॉन कॉल आया क्या ये कोई जेन्योन टिप थी या साजिष का हिस्सा है अलो गडाम सर जी कौन मुल रहा है सूरज बात कर रहा हूँ सूरज डाल मिया क्या बात है सोयम आप तो आपको पता चली गया कि बड़ी शिद्दा से डुंडा जा रहा है आपको अब पता तो चली जाता है सर वैसे आपको एक रास की बात बता दू ना तो मैं बाइक चलाता हूँ और ना ही कार मतलब तुम्हारा लैसेंस फर्जी है जो होटल के-9 में पेश किया गया था जी सर फिर तो तुम्हारा नाम भी सूरज डाल में नहीं होगा जी बिलकुल और एक और रास की बात मैं बलरामगड़ भी नहीं रहता हूँ जानता हूँ तुम किसी और इलाके के हो इसलिए लैसेंस भी बलरामगड़ का बनवाया जी बिलकुल सर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि विकास चोधरी को मैंनेजर रूप से नहीं जानता था और इस मडर से दूर दूर तक मेरा कोई तालुक नहीं है तो पिर विकास और पायल का पीछा गरना उन लोगों की तस्वीरे लेना उसका किस चीस से तालुक है एवी टाइम पास सर टाइम पास करने के मेरे पास और भी काई तरीके है मैं बस प्रोफेशनली अपना काम कर रहा था मुझे पैसा मिला था उनका प्तिशा करने के लिए तस्वीरे निकालने के लिए अब चाहते हैं तो तस्वीरे आपको फावर्ट कर देता हूँ और इस काम के पैसे किस ने दिये थे जगनपूर की सर पंच मनिशा प्रजापदी मकसद क्या था इस जासुसी का मकसद कौन पूछता है सर पैसा मिला काम किया आप ये कुछ मनिशा मेडम से क्यों नहीं पूछ लेती है अगर ये सब कुछ सरपंच मनिशा प्रजापदी का क्या करा है तो मकसद साफ होगा विकास चौधरी को ब्लैकमेल करना और सर अगर ब्लैकमेल किया भी होगा तो ये बात सिर्फ और सिर्फ मनिशा और विकास चौधरी के बीच में ही रही होगी ब्लैकमेल का मकसद क्या होगा ऐसा मनिशा तो सरपंच है कई सरपंच बनने के लिए मनिशा ने तो नहीं विकास चौधरी को इस फोटोस दिखा कर ब्लैक मिल किया ताकि सरीता चुनाव न लड़े पर सब को बताए कि चुनाव वोई थे और विकास ने सरीता को पीछे अटने को नहीं कहा था सरसुनाई एलेक्शन में काफी क्रॉस वोटिंग हुई थी लोग अधिकार दल की उमेदवार सरीता चौधरी एक तरह से फ्रंट थी तो उसके पती ने उसे एलेक्शन में खड़ा किया था अगर यह तस्वीरे ली गई हैं तो पूरे चांसे से इस्टिंग उपरेशन भीवा होगा लेकिन जहां तक मुझे याद है ऐसी कोई तस्वीरे या वीडियो ऑनलाइन या टीवी पर तो नहीं है पॉलिटिक्स का दलदल हैसर तस्वीरे ली होगी धंकाने के लिए बंदा सामने से मान गया होगा और तस्वीरे चाप ही नहीं होगा अगर तस्वीरे चाप कर किसी को चुनाव हराया जा सकता है तो फिर ऐसा क्या क्यों नहीं है दो लोगों से तुरंद बात करते हैं एक सरपंच मनिशा परजापती से अग दूसरे जगनपूर टाइम्स के एडिटर नरेश मचोरी से दिखिए वो जो तस्वीरें आप कह रहे हैं वो मेरे टेबल पर तो कोभी आई नहीं हाँ पर इतना मालूम है कि मेरे टेबल पर आती जरूर आती मतलब आती मतलब ये कि आ सकती थी आने की पूरी संभावना थी इलेक्शन का टाइम था ऐसे में हर कैंडिडेट अपने विपक्ष के खिलाफ कुछ न कुछ मसाला चापवाना चाहता ही है और हमें स्टेंडबाइपर रखता है तो यह फोटो आपके पास आएंगी ऐसा आप स्टेंडबाइपर थे पर यह फोटो आपके पास पॉँची क्यों नहीं अब यह ऐसे फोटो लिए गये हैं यह मुझे पता ही नहीं था तो कैसे जबब दू जरा खुलके बात करेंगे विकास चौधरी के मडर की के समै हमें आपسे मत चाहिए हमने आपके डिपार्टमेंट से मत अदध मागी थी इसी केस में आपके डिपार्टमेंट ने तो कुछ नहीं दिया नरेजी जब हमारे पास ही को इन्फोर्मेशन निये तो हम आपको क्या देते हैं। हम तो अब भी बस यहां से महां भागे जा रहे हैं। हमसे कोपरेट करते हम आपसे कोपरेट करते तो विकार में आपको इस तरह फुटबॉल बनने की जरोद नहीं पड़ती। कोई आपका इस्तमाल नहीं करता है ऐसे। कौन कर रहा हमारा इस्तमाल। एक बात बताइए। इस सरिता चौधरी हारी तो हार किसकी हुई थी। विकास की और किसकी। पिछले साली सरपंज की सीट महिला केंडिडेट के लिए आरक्षित की गई थी। तब विकास ने अपनी कटपुतली सरिता को बनाया था। बिल्कुल सही पकड़िया। और अब बताये विकास चौधरी की हार मतलब किसकी जीत। मनिशा परजाबती। देखे यहीं चुक गया आप। यह खेल ऐसे थोड़ी ने खेला जाता है। मनिशा को खड़ा किसने किया था। निर्दली उमिदबार। किसने। अब यह कोई खुले है। हम इस्तियार देकर थोड़े बोलेगा। कि यह मेरी कटपुतली है। पर आप वोटिंग का पैटन देखिए। क्रॉस वोटिंग हुई है। और एक रॉस वोटिंग हुई नहीं है। करवाई गई है। अंदर से। पार्टी के अंदर से। समझ रहे हैं। सरिता और विकास की पार्टी। कराने वाले का नाम तो बोली। शायद कतल भी उसी ने करवाया। अब यह हमें पता होता तो हमने अब तक चाप दिया होता ना सरिजी। पर इतना पकड़ कर चलिया। यह जो कुछ भी हुआ है अंदर की बात है। राजू स्पेशल वाली चाय बोलना। साबलेओं के लिए। चाय रहने दीजे। हमें स्पेशल खबर चाहिए, मनिशा जी। हमें कुछ ऐसा मिला है जो कही ना कही आप से जुड़ा हुआ है। इसके बारे में कुछ कहना चाहेंगी। पहले तो आप एक बास समय दीजे। कि मैं जगनपूर की साफ़ पंच हुए। कम से कम अगले चार सालों तब तो मुझे अपनी कुछी चेन जाने का कोई डर नहीं है। तो मुझे क्या जरूरत है किसी सो उसकी जिन्दगी चेननू। चाहे वो विकास चौधरी जैसा बड़ा आदमी क्यो ना ह। आप बहुत दूर की सोच रही है, मनिशा जी। हमने सुन लेया, आप हमें बताइए कि हमें ये इसकी बात क्यों नहीं मागने चाहिए। अगर ये मेरा नाम ले रहा है, तो कोई बेफकुफ भी बता देगा। कि ये जूट पोल रहा है मुझे फसाने के लिए। ना तो इसके पास और नहीं आपके पास। सबूत का एक कत्रा भी है। सबूत साथ भी किये जाते है, सर्पन जी। किये जाते होंगे, लेकिन मैं दावे के साथ कैसे ह। मैंने कोई सबूत नहीं मिटाए। क्योंकि मैंने कोई कतल करवाय ही ने। पिछले साल विकास चौधरी की पत्नी सरीटा चौधरी के खिलाफ आपको खड़ा किया गैए। सरीटा को हरवानी के लिए आपको जितवाएगे। कम इस से बात कीजिए। जितवाया गया क्या होता है। सारिता की तरह मैं किसी के हाथ की कट पुतली नहीं हूँ, मैं चुनाव में खड़ी हुई, चुनाव लड़ी और चुनाव जीती, और मुझसे ऐसे बेतु के सवाल करने से अच्छा है, कि आप ग्यानी चौधरी और उसका बेटे कुंदन चौधरी, उनसे सच अगलवाईए, हो सकता है कि उन्होंने अपनी जाती दुश्मनी का बतला लिया हूँ, आप उन दोनों का नाम ले रहे हैं, पुरा गाउं जानता है कि ग्यानी चौधरी और उसके बेटे कुंदन चौधरी ने, आपको चुनाव में अपना समर्थन दिया था, समर्थन मुझे जगनपूर क जन्ता ने दिया था, जिन्होंने मुझे वोड दिया, राजनीती में लोग उमीदवार को नहीं, अपने स्वार्थ को समर्थन देते हैं, और वैसे भी, ये विकास चौधरी से मेरी आसी कोई परसनल दुश्मनी तो थी नहीं, जिस सीट से मैं चौनाव लड़ रही थी, उ और ज्यादा वोटों से जीच सकती थी, सिर्फ ते रहा हूँ, एक साल हो गया चौनाव को, और अब एक साल बाद ये बाते बाहर निकाल कर कोई मुझे पेकार में इस कतल में फैसानी की कोशिश कर रहा है, और माफ कीजिए, बड़ी चालाकी से आपको गलत राज से में पतलब की रोटियां से ख रहे हैं, और ग्यानी और कुंदन सब से आगया है, पापा, मुझे डर लग रहा है, कि आखर में ये लोग हमें भली का बकरा बना के रहेंगे, बेना जब हमने कुछ किया ही नहीं है तो फिर हमें शिंता करने की क्या जरूरुएत है, तुम टंशा जब किसी माहिर खिलाडी ने इतनी बारी की से जाल बुना था, तो फिर विकास के मुडर को फुल प्रूफ एक्सिडेंट का केस क्यों नहीं बनाए गया, क्यों उसके गले पे निशान छोड़ दिया गया, जिससे आसानी से मुडर का शाक उबरे इतनी बारी की से प्लैनिंग करने वाला गलती से निशान छोड़ कर तो नहीं जाएगा, गले के ये निशान अपने आप में एक शातर चालती, पहले ये समझना होगा कि आखिरकार खिलाडी खेल क्या खेल रहा है, हलो, ये सब अभी क्यों हो रहा है, ये तस्वीरे और ये मैं क्या जानू, क्या पता तुमने अपने आपको सेफ कर लिया और मुझे सूली पर चड़ा रही हो, नहीं मनिशा, कोई तीसरा ही है जो हम दोनों को दलदल में ढखेल रहा है ताकि उसकी नहीं आना डूब है, एक बात याद रखो दिपिका, गर मैं डूबी तो तुम भी समझ रही हो ना अब वक्त आ गया है, अजै कुनोजिया और सागरवट को सामने कर दी अजै अगर वाकई में सरीता के जरिये विकास की हार की जड़ ढून रहे हो, तो लोक अथिकार दल की जिला अध्यक्षा देपिका राय को खंगा लिए, जिसने सरीता चोधरी का नाम सरपंच के चुनाब में प्रपोस किया था, आपका शुपचिन तक नरेश पचोरी जगनपू अब ये एडिटर हमें दाना डाल रहे है, दानों की तो बरसात हो रही है सर, अजय कनोजी और सागरबट की लोकेशन भी गोद में आ गिरी, ऐसा लग रहा है सर, विकास चौधी मुर्डर केस में हम तहकीकात कर नी रहे है, हमसे तहकीकात करवाई जा रहे है, ये पूरा ए सेट अप है, सब कुछ एक सेट अप का हिस्सा है, क्या तुमें एक अलग दिश्टी कोर से, अलग नजरिये से बता सकती हो कि इस सेट अप में कहां फसे हम, और कैसे, और चूक कहां रहे हैं, क्या आप वाकई में इस केस की तह तक जाना चाहते हैं, इंस्पेक्टर, पिकास हमारी पार्टी का सदस्य नहीं था, लेकिन एक एक एक्टिव सपोर्टर था हमारी पार्टी का, सरिता पार्टी तुमारे साथ है, मैं तुमारे साथ हूं, हम भीकास की गुनिकार को सजा दिल वाक के रहेंगे, बचे का नहीं वो, भरोसरा कौंबर, हाँ हम इस केस की तह तक पहुँचना चाहते थे, क्योंकि हम जानते थे कि जो है, दरसल वो, वो नहीं है, ये केस इतनी आसानी से हल होने वाला नहीं था, खास करके तब जब इस केस के इर्द गिर्द इतने सारे पेचीदा जाल मेचेवे थे, हमें तहकीकात फ्लेश बैक में ले जाने वाली थी एक साल पहले, जब सरीता चोधरी मनिशा प्रजापती के सामने सरपंच का चुनाव हारी थी, ये केस दर असल था महत्वा कांगशा और बगावत का, तहकीकात को गुमरह करने प्लैन A, B, C के बाद भी कई छोटे मोटे प्लैन्स थी, अब हम ऐसा प्लैन बनाने वाले थे जो इन A, B, C सभी प्लैन्स को नाकाम करते, पर क्या इसके चलते ही इस केस का खुनी और खुन का मकसद, साफ साफ हमारे हाथ लगने वाला था, पता करते हैं कल रात इस केस के दूसरे और आखरी एपिसोड, Crime Patrol सतर, जैहिन! करते हैं करते हैं